हेलो दोस्तों, फिर से स्वागत है मेरा चैनल पे। मेरा चैनल का नाम है INDIA। मैं लोटन फिर लेके आया हूँ एक नया वीडियो। देख सकते हैं हमारे पास 14 इंच का एक अल्ट्रा स्लिम टीवी लेके आया हूँ सैमसंग का। ये सैमसंग टीवी का आज फॉल्ट दिखाऊंगा, सॉल्यूशन करके बताऊंगा। तब तक हमारा वीडियो लास्ट तक देखते रहिए और मेरा चैनल पे जो नया दोस्त है उसको कहूँगा मेरा चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को दबा देना, ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर देना। जब मैं नया नया वीडियो लेके आऊँगा आप लोगों को मिलते रहेंगे। ठीक है दोस्तों, टीवी का फॉल्ट दिखा देता हूँ। दोस्तों मैंने टीवी को पावर दे चुका हूँ। पावर देने के बाद ये रहा इंडिकेटर ऑन है। उसके बाद मैं टीवी को जब स्टार्टिंग करता हूँ, स्टार्टिंग करने के बाद टीवी स्टार्ट हो जाता है। स्टार्ट हो जाने के बाद हमारे कैसे पिक्चर आ रहा है वो देखिए, हमारा आधा पिक्चर आ रहा है और आधा पिक्चर नहीं है। मतलब दोस्तों ये वर्टिकल सेक्शन का प्रॉब्लम हो सकता है, इसीलिए क्या करेंगे हम लोग वर्टिकल सेक्शन को देखेंगे। उसके पहले देखिए दोस्तों, ये बार बार टीवी चालू हो जाता है, लेकिन आधा पिक्चर होने के कारण ये स्टैंड बाई मोड से हमारा टीवी स्टैंड बाई से स्टैंड बाई मोड पे चला जाता है। उसके बाद फिर से रिलीज होके स्टैंड बाई रिलीज हो जाता है, उसके बाद टीवी चालू हो जाता है। इसके लिए क्या करेंगे, पहले टीवी को ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद देखेंगे हमारा एक्चुअली प्रॉब्लम है क्या। ठीक है दोस्तों, मैं टीवी को ओपन कर लेता हूँ। दोस्तों मैंने टीवी को ओपन कर चुका हूँ। ओपन करने के बाद ये रहा हमारा CRT ट्यूब और ये रहा हमारा योक कॉयल और ये रहा हमारा बेस बोर्ड और दोस्तों ये रहा हमारा मेन पीसीबी। आज का जो प्रॉब्लम है दोस्तों वो हमारा मेन पीसीबी से है, जो हमारा वर्टिकल सेक्शन से प्रॉब्लम आया है। जो हमारा मेन आईसी से जो फ्लिप आता है वो भी हो सकता है, और हमारा जो vertical IC का जो इन्वर्टिंग और नॉन इन्वर्टिंग जो सिस्टम होता है वो भी प्रॉब्लम हो सकता है, और हमारा vertical IC भी ख़राब हो सकता है। इसीलिए क्या करेंगे, पहले इसका जो वोल्टेज होता है, इसको जो सप्लाई देता है vertical IC को, जो हमारा जो हमारा वोल्टेज देता है EHT कॉइल से, वो वाला वोल्टेज को अच्छी तरह से चेक कर लेंगे। उसके बाद देखेंगे हमारा और क्या प्रॉब्लम कहाँ से आ रहा है। उसके लिए दोस्तों क्या करेंगे, हमारा जो ये वाला जो वोल्टेज है जो हमारा EHT से निकलता है, EHT से निकल के हमारा आता है वर्टिकल सेक्शन पे, वो वाला वोल्टेज को चेक करेंगे। पहले तो ये वाला माइनस सिक्सटीन प्लस सिक्सटीन को चेक करना पड़ेगा। वो आता है इस, इस पॉइंट पे, देखिए आता है इस वाला पॉइंट पे हमारा आता है माइनस सिक्सटीन वोल्ट और आता है प्लस सिक्सटीन वोल्ट इस वाला पॉइंट पे प्लस सिक्सटीन वोल्ट। हमारा दोनों वोल्टेज सही है, लेकिन ये वाला वोल्टेज आता है हमारा इस वाला पॉइंट पे, वो, वो वोल्टेज को चेक कर लेते हैं। ये वाला पॉइंट पे हमारा प्लस सिक्सटीन वोल्ट रहेगा और देखिए हमारा फिफ्टीन वोल्ट आ रहा है, और ये वाला पॉइंट पे भी हमारा फिफ्टीन वोल्ट आएगा। उसके बाद हमारा माइनस जो वोल्टेज होता है वो वाला माइनस वोल्टेज आता है मिडिल वाला पिन पे, और मिडिल वाला पिन को चेक कर लेंगे। इस वाला पिन को देखिए हमारा माइनस फोर्टीन वोल्ट आ रहा है, सिक्स फिफ्टीन वोल्ट आ रहा है। उसके बाद भी हमारा टीवी पे फुल पिक्चर नहीं है, आधा पिक्चर आ रहा है। उस वाला प्रॉब्लम को देखेंगे तो क्या करेंगे, हमारा जो मेन आईसी से जो दो फ्लिप निकलता है वो दो फ्लिप को चेक कर लेंगे। ये जो हमारा एक ग्राउंड करके पीएफ दिया गया है और हमारा रजिस्टर भाया होके आ रहा है, इस वाला पॉइंट को चेक कर लेते हैं। इस वाला पॉइंट पे हमारा mine point six volt point seven volt रहना चाहिए। देखिए हमारा पॉइंट सिक्स वोल्ट आ रहा है, दूसरा नंबर पिन पे हमारा आ रहा है पॉइंट सेवन वोल्ट, मतलब हमारा मेन आईसी से भी वोल्टेज निकल के आ रहा है। उसके बाद आता है ए वाला पॉइंट पे जो हमारा वही वोल्टेज दिखाएगा जो six point six five volt point six volt और दूसरा नंबर पिन पे वही वोल्टेज दिखाएगा पॉइंट सेवन वोल्ट। उसके बाद आता है ए वाला पॉइंट पे, ए वाला पॉइंट पे आने के बाद हमारा वही वोल्टेज आता है हमारा सिस्टम पे, ठीक है। वो वाला सिस्टम ओके हो गया है। उसके बाद देखेंगे क्या हमारा क्यों ये वाला वर्टिकल का वोल्ट पॉइंट पे हमारा पिक्चर शॉर्टेज है, इसके लिए देखना पड़ेगा इस मतलब दोस्तों हमारा पूरा सिस्टम पे जो जो वोल्टेज जहाँ पे होना चाहिए वो वोल्टेज तो आ रहा है, उसके बाद भी हमारा पिक्चर क्यों फुल नहीं है उसके लिए देखना पड़ेगा। उसके लिए क्या देखेंगे दोस्तों, हमारा जो सिस्टम है, जो सिस्टम का जो vertical आईसी है वो vertical आईसी को मैं क्या करूँगा, रिप्लेस करूँगा। ये वाला vertical आईसी भी हमारा ख़राब हो जाने से भी प्रॉब्लम होता है, इसलिए क्या करेंगे vertical आईसी को ओपन करके नया वाला vertical आईसी लगाते हैं। उसके बाद देखते हैं हमारा प्रॉब्लम क्या सॉल्यूशन होता है। जो हमारा vertical आईसी चेंज कर देने से हमारा सिस्टम ओके होगा तो vertical आईसी ही ख़राब है, इसीलिए क्या करेंगे ये वाला vertical आईसी को ओपन कर लेते हैं। दोस्तों मैंने जो ये पुराना वाला जो जो हमारा vertical आईसी लगाया हुआ था वो वाला vertical आईसी को मैंने ओपन किया। ओपन करने के बाद ये रहा हमारा पुराना वाला जो vertical आईसी था, और ये vertical आईसी का नंबर आप लोगों को दिखाने की कोशिश करता हूँ। देख सकते हैं A seven eight zero four five का ये वाला vertical आईसी था, और मैंने ये वाला आईसी को रिप्लेस करके मैंने नया वाला आईसी लगा चुका हूँ। ये वाला vertical आईसी लगाने के बाद दोस्तों देखिए ये वाला नया वाला vertical आईसी लगाने के बाद हमारा सिस्टम पे कैसे पिक्चर आ रहा है, और हमारा जो प्रॉब्लम था अप डाउन करके बंद हो जाता था वो वाला प्रॉब्लम सॉल्व हुआ कि नहीं। दोस्तों मैंने टीवी को ऑन कर चुका हूँ। ऑन करने के बाद हमारा टीवी पे जो पिक्चर का प्रॉब्लम था वो प्रॉब्लम देखेंगे। देखिए दोस्तों हमारा पूरी तरह से फुल पिक्चर आ चुका है, और ये थोड़ा टाइम के बाद जो बंद पड़ जाता था वो वाला प्रॉब्लम भी सॉल्व हो चुका है। मतलब दोस्तों आज का जो प्रॉब्लम था वो प्रॉब्लम हमारा vertical सेक्शन था, vertical सेक्शन का प्रॉब्लम था, और हमारा आधा पिक्चर आ रहा था और आधा पिक्चर नहीं था। इसीलिए क्या किया मैंने vertical आईसी को vertical IC का जो जो वोल्टेज होता है वो वोल्टेज को अच्छी तरह से चेक कर लिया। जो हमारा प्लस सिक्सटीन माइनस सिक्सटीन जो होता है वो चेक कर लिया। उसके बाद मैंने मेन आईसी से जो दोनों फ्लिप निकलता है वो वाला दोनों फ्लिप को अच्छी तरह से चेक करने के बाद मुझे पता चला ये वाला vertical IC का ही प्रॉब्लम था। इसीलिए क्या किया, ये वाला vertical IC को रिप्लेस करके मैंने नया वाला vertical IC लगा चुका हूँ और लगाने के बाद हमारा पूरी तरह से पिक्चर ओके हो गया है और हमारा vertical IC okay okay हो गया है। उसके बाद थोड़ा थोड़ा करके मैं वोल्टेज को चेक कर देता हूँ कहाँ कितना वोल्टेज रहता है सैमसंग किट पे। एक तो हमारा जो मेन वोल्टेज निकलता है जो जो ई एच टी सेक्शन के लिए, जो 120 वोल्ट, वो वाला वोल्टेज को चेक कर लेते हैं। देखिए हमारा हमारा 120 वोल्ट तो आ चुका है। आने के बाद ये वाला पॉइंट पे ये वाला ई एच टी ऑन होने के बाद हमारा तीन वोल्टेज तैयार होता है, चार वोल्टेज तैयार होता है, जो हमारा माइनस सिक्सटीन वोल्ट होता है, प्लस सिक्सटीन वोल्ट होता है और इस पे तैयार होता है एक टू हंड्रेड वोल्ट, जो हमारा आता है पूरी तरह से बेस बोर्ड पे। बेस बोर्ड को हमारा कलर फिल्टरिंग करने के लिए वो वोल्टेज ज़रूरी है। उसके बाद एक वोल्टेज तैयार होता है हमारा हीटर का वोल्टेज, जो हमारे फिलामेंट को ऑन करने के लिए ज़रूरी होता है। ये वोल्टेज तो हो गया है। उसके बाद ये वाला 120 के बाद हमारा आता है 12 वोल्ट का पॉइंट, जो 12 वोल्ट तैयार करने के बाद हमारा सिस्टम को, हमारा पावर सेक्शन को भी फ्लिप देता है और हमारा रेगुलेटर सिस्टम जो होता है रेगुलेटर सिस्टम को भी काम करवाता है। उसके बाद आता है हमारा 14 वोल्ट, जो 14 वोल्ट हमारा काम करता है कहाँ पे, जो हमारा 14 वोल्ट हमारा साउंड सेक्शन होता है, साउंड सेक्शन पे काम करता है 14 वोल्ट। और हमारा जो 12 वोल्ट आता है रेगुलेटर पे, और रेगुलेटर पे आने के बाद इस वाला पॉइंट पे हमारा रिलीज होता है जो 5 वोल्ट, इस वाला पॉइंट पे रिलीज होता है। और ये वाला पॉइंट पे हमारा 5 वोल्ट आ गया है और आता है ये वाला इनपुट पॉइंट, और ये वाला पॉइंट जो होता है हमारा स्विचिंग के लिए, और ये वाला हमारा ग्राउंड है, वो तो हो गया है। उसके बाद हमारा सिस्टम पे जो तैयार होता है ये वाला 5 वोल्ट तैयार होता है, और रेगुलेटर जो हमारा आगे वाला जो हमारा ट्यूनर कार्ड होता है उसके लिए थर्टी थ्री वोल्ट तैयार होता है। मतलब हमारा पूरी तरह से जो जो सिस्टम का वोल्टेज चाहिए था वो वाला सिस्टम पूरी तरह से क्लियर हो चुका है और हमारा टीवी में भी पिक्चर भी आ चुका है। मैं आगे से घुमा के आप लोगों को पिक्चर भी दिखा देता हूँ। ठीक है दोस्तों, मैं टीवी को आगे से घुमा लेता हूँ। दोस्तों मैंने टीवी को आगे से घुमा चुका हूँ। घुमाने के बाद मैं टीवी को पावर दे चुका हूँ। पावर देने के बाद मैं स्टैंड बाई से रिलीज कर देता हूँ। रिलीज कर देने के बाद हमारा जो टीवी का पिक्चर का प्रॉब्लम था वो प्रॉब्लम कैसे सॉल्व हुआ है देखिए। हमारा जो आधा पिक्चर था, आधा पिक्चर नहीं था, वो वाला प्रॉब्लम पूरी तरह से सॉल्व हो चुका है।
এলাম খবরে বীরভূমের রামপুরহাটে এক গৃহকর্মীর সামনে গতকাল রাতে বোমা শব্দে চাঞ্চল্য ছড়ায়।
और आज का जो प्रॉब्लम था वो आधा पिक्चर का, वो हमारा vertical सेक्शन का प्रॉब्लम था।
তবে পুলিশ সূত্রে দাবি, অনুসন্ধানে ওই জায়গায় বোমা ফাটানো হয়েছে এমন প্রমাণ মেলেনি।
और vertical सेक्शन का प्रॉब्लम होने के कारण ही हमारा ये वाला प्रॉब्लम, प्रॉब्लम क्रिएट हुआ था।
যে শব্দ পাওয়া গেছে তা চকলেট বোমারও হতে পারে বলে পুলিশ সূত্রে দাবি।
जो आधा पिक्चर था, आधा पिक्चर नहीं था। इसीलिए क्या किया मैंने, इसका जो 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 वोल्टेज होता है वोल्टेज को अच्छी तरह से पहले चेक कर लिया हूँ। उसके बाद देखता हूँ क्या हमारा जो vertical IC है, vertical IC को चेंज कर देने से हमारा सिस्टम पूरी तरह से क्लियर हो चुका है।
ठीक है दोस्तों, इसी तरह का नया नया वीडियो मिलने के लिए मेरा चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को दबा देना, ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर देना। जब भी मैं नया नया वीडियो लेकर आऊँगा आप लोगों को मिलते रहेंगे। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर, तब तक के लिए दोस्तों गुड बाय।